हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका HOME TUITION चैनल पे। दोस्तों, राजस्थान में होमगार्ड के पदों पर नई भर्ती निकली है। 2021 में नई वैकेंसी आई दोस्तों होमगार्ड के पदों पर राजस्थान में दोस्तों, जिसकी योग्यता आठवीं पास और सैलरी भी यहाँ पे अच्छी खासी मिलती है। अगर आप जानना चाहते हैं डिटेल्स इस भर्ती के बारे में, क्या योग्यता है, क्या क्वालिफिकेशन, मतलब क्या एज होगी, सैलरी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, तो आप वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और किसी प्रकार की लेटेस्ट न्यूज़, लेटेस्ट अपडेट को पाने के लिए आप हमें टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए जान, जानते हैं वैकेंसी के बारे में डिटेल से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, निदेशालय गृह रक्षा विभाग राजस्थान का है। यहाँ पे आरक्षी, आरक्षी बिगुलर, ड्रममैन और वाहन चालक भर्ती हेतु विज्ञप्ति 18 नवंबर को जारी हुई दोस्तों। तो यहाँ पे पदों की बात करें तो 135 पद हैं, ठीक है। और ये जो फॉर्म है 24 नवंबर से 15/12 तक भरे जाएंगे, यानी जो आप इस फॉर्म को अगर भरना चाहते हैं तो 24 नवंबर से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और 15 दिसंबर तक आप इस फॉर्म को ऑनलाइन मोड से भर सकते हैं दोस्तों। बात करें आवेदन प्रक्रिया, आपको S O I D, S S O I D बनानी होगी जो राजस्थान में बनती है, ठीक है। तो मेन जो क्राइटेरिया है वो यहाँ पे देख लेते हैं। परीक्षा शुल्क की बात करें तो अगर आप जनरल या पिछड़ा वर्ग में आते हैं तो पाँच सौ रुपये और अन्य के लिए आपको चार सौ रुपये। दोस्तों यहाँ पे मेल फीमेल दोनों के लिए यहाँ पे पद हैं, तो ध्यान से आप वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों लिखित परीक्षा के लिए यहाँ पे बता रखा है, मोबाइल नंबर पे आपके एडमिट कार्ड के संबंध में यहाँ पे बता दिया जाएगा, ठीक है। और तो यहाँ पे बात कर लेते हैं दोस्तों सैलरी की। वेतनमान यहाँ पे देख सकते हैं, नियुक्ति के उपरांत दो वर्ष की काल अवधि के लिए परीक्षा विज्ञप्ति प्रशांत के रूप में बारह हजार आठ सौ रुपये आपको मासिक परिणाम मतलब पेमेंट मिलेगा। तत्पश्चात सातवें वेतन आयोग की सिफारिश के बाद जो पद सैलरी है वो आपको मिलेगी। कहने का मतलब अगर आप राजस्थान पुलिस में कांस्टेबल भी लगेंगे ना तो भी आपको दो साल के लिए तो यही सैलरी मिलती है बारह हजार आठ सौ। लेकिन जब आप परीक्षा यानी प्रोबेशन पीरियड पूरा कर लेते हैं तो फिर फिर आपको सैलरी अच्छी खासी यहाँ पे मिलती है। तो मिनिमम जो सैलरी है यहाँ पे पच्चीस हज़ार आठ सौ रुपये रहती है, ठीक है। बाकी की डिपेंड करती है कि आपकी जो ड्यूटी है वो किस एरिया में आती है। दोस्तों योग्यता की बात करें, क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास आठवीं पास अगर आप हैं तो आप आरक्षी जीडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बिगलर के लिए आपको यहाँ पे ड्रम बना बजाने का अनुभव होना चाहिए और चालक के लिए यहाँ पे आपको तीन वर्ष का अनुभव और हैवी ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। बात कर लेते हैं आयु सीमा की, तो आपकी जो उम्र है यानी आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है एक एक दो हज़ार दो और एक एक दो एक उन्नीस सौ सत्तानवे के बीच में होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है। ये पुरुष और महिला यानी पुरुष के लिए दे रखी है सत्तानवे से चौरानवे, तो सत्तानवे से चौरानवे देखें तो आप छः की सत्ताईस साल और यहाँ पे तीन साल यहाँ पे और घटा लीजिए तो चौबीस साल, ठीक है दोस्तों। तो ये यहाँ पे एज काउंट आप खुद कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। शारीरिक मापदंड की बात करें तो न्यूनतम जो हाइट है पुरुष के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए, महिला की एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है। चेस्ट की बात करें तो पुरुष की इक्यासी से छियासी सेंटीमीटर यहाँ पे चेस्ट होनी चाहिए, पाँच सेंटीमीटर का फुलाव भी होना चाहिए और यहाँ पे वजन ना तो पुरुष और महिलाओं में न्यूनतम सैंतालीस के जी होना चाहिए दोस्तों। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की दोस्तों। तो दोस्तों जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो चार मतलब इवेंट से गुजरेगा। पहले लिखित परीक्षा होगी, फिर शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी, फिर तकनीकी योग्यता कोई आपने लागू किया है अगर है तो वो, और उसके बाद विशेष योग्यता। तो यहाँ पे 120 नंबर का रिटन टेस्ट, 20 नंबर फिजिकल और 20 नंबर आपके पास एनसीसी, होमगार्ड्स, कंप्यूटर योग्यता कुछ अलग है तो उसके नंबर यहाँ पे मिलेंगे दोस्तों। और ये आरक्षी बिगुलर, आरक्षी ड्रममैन और वाहन चालक के लिए ये यहाँ पे दे रखा है कि 120 नंबर का रिटन टेस्ट होगा, 10 नंबर का फिजिकल होगा, 15 की टेक्निकल आपकी एजुकेशन और 15 नंबर में अगर आपके पास ये विशेष योग्यता है तो उसके तहत आपको ये अलग अलग क्राइटेरिया के तहत नंबर दिए जाएंगे दोस्तों। ठीक है, तो यहाँ पे डिटेल से दे रखा है रिटन एग्जाम में आपके पास रीजनिंग 30 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, जीके के 30 क्वेश्चन, राजस्थान जीके संबंधित 60 क्वेश्चन आएंगे। टोटल 120 क्वेश्चन, 120 ही नंबर का पेपर होगा, दो घंटे आपको आपको मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 40%, 30%, 36% यहाँ पे आपको लेने अनिवार्य होते हैं अलग अलग में। और फिर रिटर्न एग्जाम से फिजिकल के लिए पाँच गुना अभ्यर्थियों को यहाँ पे बुलाया जाएगा। तो ये डिटेल आपको दे रखा है, अगर आप इसको डिटेल से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कर लीजिए जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट को पाने के लिए। धन्यवाद।